ये कहानी एक आसकर नाम के बॉने लगे प्याधारित है जो अपनी आग मिटाने के लिए अपनी नौकरानी से लेकर अपनी पडोसी तद को पेल देता है और उनको प्रेग्निंट कर देता है अब इसके बाद आसकर और क्या-क्या कारणामे करता है ये हम आज की इस एक्स्प् में भागते हो इसके पास आता है और पुलिस से चुपने के लिए उसकी मदद मांगता है तब ही एना अपनी जादूई गुफा खोल कर उसे अंदर चुपा लेती है और जोसिफ भी नंबर का हरामी होता है और वो एना की गुफा में उसका गीम बजाना शुरू कर दीता है फिर पुलिस के वहाँ से जाने के बाद वो दोनों भी वहाँ से भाग जाते हैं और एक दूसरे के साथ रेना शुरू कर देते हैं एक दिन पुलिस जोस्त को पकड़ी लेती है इस से पहले कि वो से मार डाले जो सिर्फ पानी में कुट कर वहाँ से काये बो जाता है कुछ अंब दूब गाया और कुछ का कहना है वो भाव कि अमेरिकार आ गया जहां पर वो अमीय विस्नस हैन बटान कर रहा है कि दूसरी तरफ पियार कर रहे थे अजावलागश एलत्र करती ये पीदा होने के बाद औसकर चुप होने का ना ही नहीं ले रहा था पर जब उसकी माने कहा कि उसकी तीन साल की उम्र होने पर वह उसे एक टिंड्रम देगी तब जाकर ऑसकर ने रोना पंद किया फिर तीन साल का होने पर जब आसकर ने अपने बड़े पाटी में लोगों को शराब पीते हुए और नंगा नाच करते हुए देखा तो उसने डिसाइड किया कि वो कभी भी पड़ा ही नहीं होगा और अपने इसी महान काम को पूरा करने के लिए वो सीड अब 6 साल का हो गया है पर ना तो वो बड़ा हो रहा था और ना ही वो अपने टूटे हुए ड्रम को छोड़ रहा था और अगर कोई उससे वो ड्रम चीनने की कोशिश करता तो ऑसकर अपने आवाज से कांच तोड़ देता अब ऑसकर की इस पावर को देखकर डॉक्टर भी और बीचते हैं और आशकर अब 12 साल का हो चुका है फिर आशकर एक दिन अपने मॉम डैड के साथ सरकस देखनी जाता है जहां वो कुछ बॉने लोग को परफॉर्म करता हुआ देखकर आशकर की मॉम डैड को भी लगनी लगता है कि आशकर शायद बॉना है फिर सरकस खतम ह पारouver आशकर बैपरा नाम के एक बने से मिलता है जो कि आसकर के स्टेलिन को देखनी के बाद उस्य अपने सरकस में काम करने के लिए बोलता है तभी वहाँ और उसकर के मॉम डैड आजाते हैं और उसे अपने अपने साथ ले जाते हैं कि एकनेस जिस दुखानदार के पास को छोड़का जाती थी वो दुकांदार एगनस से प्यार करने लगा था वो उसे और आसकर का अपने साथ लंडन चलने को बोलता है तब ही एगनस उसे मना कर देती है और उसे चूतिया बोलकर वहां से चली जाती है तर कुछ दिनों बाद एगनस को पता चलता है कि वो वो सिर्फ एगनेस को खुश देखना चाता था और क्यूंकि ऑसकर के पैदा होने के बाद एगनेस को कभी भी खुशी नहीं मिली इसलिए वो बच्ची को जनब नहीं देना चाती थी और जाता मचलिया खाने के बाद फूट पॉजनिंगे विजिस उसकी देथ हो गई इसके क कुछ सालों बाद हम ओसकर को देखते हैं तो अपना ड्रम ठीक कराने के लिए जैन को एक पॉलिश पॉस्ट ओफिस के पास ले कर जाता है वो दौर चल रहा था जब जर्मनी पूरे पॉलिण पे हमला करकर उसे अपने कबजे में करने की कोशिश कर रहा था वहीं पॉस्ट 16 साल की मारिया नाम की लड़की को अपनी दुकान पर काम करने के लिए लगता है मारिया दुकान के काम के साथ सथ आसकर का भी ध्यान रखती थी और फिर कुछ दिनों में आसकर को मारिया से प्यार होने लगा आसकर भी मारिया जितनी ही उम्र का था मारिया को इस बात पर य फिर एक दिन उसे पता चला कि मारिया का एलफरेट के साथ अफैर चल रहा है मारिया एलफरेट से बहुत प्यार करती थी पर एलफरेट सिर्फ उसका इस्तमाल कर रहा था अब इस बासे मारिया बहुत ज़्यादा दुखी हो जाती है और रोने लगती है फिर इसके कुछ दिनों बाद मारिया एक लड़की को जनम देती है जिसको पाकर सब ही लोग बहुत खुश थे पर आसकर इससे बिलकुल बेखुश नहीं था क्योंकि उसे लगता था कि ये बच्छा उसका है दूसरी तरफ हम आसकर के दोस बैबरा को देखते हैं जो कि वर्ल्ड वार 2 के दोरान नाजी आर्मी में एक बहुत बड़े पोस पर काम करता था फिर एक दिन उसने आसकर को भी अपने टीम में आने को खाँ जो कि पैरिस में एक परफॉर्मंस करने वाले हैं अब आसकर उनके साथ मिलके सभी को अपनी टैलिंग दखाने लगता है और इसके साथ उसे अपने टीम की एक लड़की रोज से प्यार हो जाता है अब टाइम बीटता है और हम देखते हैं आसकर अपने बॉनो दोस्तों के साथ खुश था और वो अपनी जिन्देगे अपने हिसाब से जी रहा था जैसे की खाना पीना और घपा घप करना पर फिर एक दिन अमेरिकन सेना वहाँ पर हमला कर देती है और उस हमले में आसकर के आइटम रोज मारी चाती है अब उस हादसे के बाद आसकर वापस अपने घर आ जाता है और वहाँ पर वो मारीया के तीन साल के बेटे को एक वैसा ही टेंडरम गिफ्ट करता है जो कि उसे उसकी तीन साल की उम्र में मिला था अब मारीया आसकर के आने से बिलकुल भी खुश नहीं थी पर एलफ्रेड उसके आने से बहुत ही जादा खुश था और उसने आसकर को उन लोगों से चुपा कर रखा जो उसका इलाज करने के लिए उसे हास्पिटल में भाती करना चाते थे क्योंकि एलफ्रेड को ऐसा नहीं लगता था कि आसकर अब नॉर्मल है और वो एलफ्रेड के सामने ही लीना के साथ घवागप करने लगते हैं वहीं एलफ्रेड की नाजी सिपाई होने की सच्चाई चुपाने के लिए उसकर उसे एक पिन देता है जिसके उस पे नाजी सिपाई होने के बारे में लिखा हुआ था पर तभी एल्फरेट बचने के लिए उस पिन को निगल लेता है और वो पेन उसकी गले में अटकने के वज़े से उसकी वहीं पर ही मौत हो जाती है फिर एक दिन मारेस नाम का आदमी एल्फरेट टी दुकान आता है और अब वो उस दुकान का नया मालिक था अब दुकान को अपने कबजे में करने के बाद मारेस एल्फरेट का फ्यूनरल कर देता है क्योंकि उसने भी रेसेंट लिए बच्चे और पत्नी को खोया था और वो अपनों को खोने का दरदच्छी से समझ सकता था वहीं एल्फरेट के फ्यूनरल पर आसकर को समझ आदाता है कि उसका अब इस दुनिया में और कोई नहीं है इसलिए आसकर अब डिसाइड करता है कि अब वो फिर से बढ़ा होगा और आसकर अपने ड्रम को भी एल्फरेट के साथ दफना देता है पर तब ही कहीं से एक पत् टीवेब जा चुकी है आस मैंना वहीं पर ही रह जाती है जहां से इस कहानी की शुरुआत हुई थी और इसके साथ ही ये फिल्म यहां पर खत्म हो जाती है ऐसे ही और स्टोरी सुनने के लिए हमारे पेच को लाइक करें धन्यवाद